हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम विकास चंद्र है और आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल aasan vigyan पर। स्टूडेंट देखो, आज हम यहाँ पर टेंथ class math का exercise नंबर 2.2 यहाँ पर आज कंप्लीट करेंगे। तो आज हम टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, तो डायरेक्टली हम exercise स्टार्ट कर रहे हैं। exercise है 2.2। क्वेश्चन पूछा है इसमें, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों की के बीच सत्यता की जांच कीजिए। तो इस ये exercise 2.2.2 का पहला ही क्वेश्चन है, पर इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक भी इसमें समझा दे रहा हूँ जो कि इस क्वेश्चन में लगेगा। जैसे कि हमारे पास एक बहुपद है, एक क्या है हमारे पास बहुपद। तो मैं ऐसे रैंडमली कोई भी एक बहुपद ले रहा हूँ, जैसे two x plus two x plus three, two x square plus three x plus one, जैसे माना हमारे पास ये बहुपद है। और अगर आपसे इसमें पूछा जाए कि हम्म, ये जो बहुपद आपको दिया हुआ है, इस बहुपद में शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल आपको निकालना है, ठीक है नहीं। ये एक बहुपद है और आपसे इसमें पूछा गया है कि शून्यकों का योगफल आपको निकालना है। तो शून्यकों का योगफल निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है यहाँ पर, जो होता है माइनस एक्स का गुणांक, ठीक है ना। अब आपको पता होना चाहिए कि एक्स का गुणांक इस बहुपद में क्या है, इसलिए मैंने कल आपको जो लेक्चर लास्ट टाइम जो लेक्चर हुआ था उसमें बताया था कि एक्स का गुणांक क्या होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होता है, ठीक है। तो वही एक फॉर्मूला है छोटा सा, ये शून्य का योगफल एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो अगर मान के चलो आपको ये बहुपद दिया हुआ है, ये अगर बहुपद आपको दिया हुआ है और आपसे अगर पूछा है शून्य का योगफल निकालना है, तो आपको ये फॉर्मूला यहाँ पर याद होना चाहिए, ठीक है ना। बात ऐसे अगर मैं पूछूं कि शून्य क्या होता है, शून्य ऐसा जैसे पावर टू है इसकी, एक्स की घात कितनी है यहाँ पर दो है, तो इसके दो शून्यक होते हैं। जैसे एक शून्यक ऐसे रैंडमली मानो, जैसे एक शून्यक वन आ गया, एक शून्यक माइनस का टू आ गया, ठीक है नहीं। जैसे एक्स की घात तीन होगी तो तीन शून्यक आते हैं सॉल्व करके, ठीक है ना। अभी वो भी हम सॉल्व करेंगे। तो ये ऐसे शून्यक होते हैं कि अगर मैं ये वैल्यू जैसे वन को मैं इस एक्स की जगह में रख दूं, एक्स की जगह में भी इस वन रख दूं, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, जीरो। तो उस शून्य को हम क्या बोल रहे हैं, जीरो मतलब शून्य, ठीक है। तो इसका मतलब ये वन इसका क्या है, शून्यक है। ऐसे अगर मैं माइनस टू को भी इस इक्वेशन में अगर रख दूं तो इसकी पूरी क्वांटिटी कितनी हो जाएगी, जीरो, जीरो यानी शून्य। तो इसको हम इसका क्या बोलेंगे, शून्य। ये तो मैंने ऐसे रैंडमली गलत लिख दिया यहाँ पे। तो आप समझ गए शून्य क्या होंगे? ऐसे अंक होंगे जो उसकी वैल्यू को उस बहुपद में रखने पर वो पूरा बहुपद क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो इसको हम ज़ीरो को हम क्या बोलते हैं? शून्य बोलते हैं। तो चलो ठीक हो गया। अभी तो फ़िलहाल हमें क्या निकालना है कि अगर हमें एक बहुपद दिया है, शून्य का योगफल निकालना है तो शून्य को हम मूल भी लिख सकते हैं, ठीक है ना? कहीं पर अगर मूल बोला है तो उसको भी हम क्या बोलेंगे? शून्य की कह रहे हैं, ठीक है ना? चाहे मूल बोल दे, चाहे शून्यक बोल दे, बात सेम है, ठीक है तो ये फॉर्मूला मैं याद रखना है, ठीक है, हो गया। अब इसको हम इन शॉर्ट हम ऐसा भी लिखते हैं, अल्फ़ा प्लस बीटा, ठीक है जैसे मैं कह रहा था भाई, इसके जैसे हमने इसको सॉल्व किया, इसके दो वैल्यू है, एक वन आई और एक माइनस का टू आया। तो इसको मैंने अल्फ़ा बोल दिया और इसको क्या बोल दिया? बीटा। यही तो मूल है, यही तो मूल है, यही तो शून्यक है, ठीक है तो एक को अल्फ़ा, दूसरे को बीटा। तो वही कह रहे हैं हम कि तो हम इसको किस तरह शो कर रहे हैं? अल्फ़ा प्लस बीटा से। तो एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक कितना है इसमें? एक्स का गुणांक कितना है? तीन। तो ये तीन मैंने, और एक्स स्क्वायर का गुणांक दो, ठीक है? और ये माइनस आगे लगा हुआ है। तो इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है नहीं? तो ये फॉर्मूला आप अपनी नोटबुक में लिख लो, क्योंकि भाई इसके बिना तो होगा नहीं, ठीक है नहीं? तो जैसे शून्य का योगफल हमने निकाला, ठीक है नहीं? ऐसे शून्य का गुणनफल भी होता है। मूल या शून्यक, मूलों या फिर शून्य को। अभी योगफल क्या था, अब गुणनफल का गुणनफल। तो यहाँ पर जो फॉर्मूला होगा, इसको ये फॉर्मूला है अचर पद। अचर पद आपके दिमाग में आ गई होगी बात कि अचर पद वो पद होता है जिसके साथ चर नहीं होता है, ठीक है, मतलब जिसमें सिर्फ कांस्टेंट राशि है। अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। तो अगर गुणनफल निकालना है तो ये फॉर्मूला आपको याद होना ही चाहिए, ठीक है नहीं। तो जैसे इसको हमने अल्फा प्लस बीटा से शो किया था शून्य को योगफल को, यहाँ पर शून्य को का गुणनफल को हम गुणनफल को मल्टीप्लाई से शो करेंगे, अल्फा इंटू बीटा। ये डॉट का मतलब इंटू है, ठीक है ना। अचर पद क्या है इसमें, इसको करते हैं, अचर पद क्या है इसमें, अचर पद है इसमें वन, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ वन लिख दिया। और एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, दो, दो, ठीक है ना। तो ये आंसर है, एक ये आंसर है, ठीक है नहीं। तो आपको समझ में आ गया है कि शून्य का योगफल कैसे निकालना है, शून्य का गुणनफल कैसे निकालना है, ये आपको क्लियर हो गया, ठीक है। तो इसको अपनी नोटबुक में लिख लीजिए, ये फॉर्मूला है आपका। अब हम जब क्वेश्चन वन करेंगे तो वहाँ पर ये फॉर्मूला यूज होने वाला है। फिलहाल तो मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ।
तो करते हैं इसमें पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है इसमें x square minus two x, x square minus two x minus eight. ये एक बहुपद दिया मैं, ठीक है, ये एक दिया है बहुपद, और इसमें पूछा क्या हमसे, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच कीजिए। तो मैं क्लियर कर दूं हमें करना क्या है भाई। ये एक कौन सी समीकरण है, रैखिक समीकरण है, द्विघात समीकरण है, त्रिघात समीकरण है। कल मैंने आपको ये चीज़ समझाई थी। तो ये एक द्विघात समीकरण है। आप चेक करो कि बहुपद की घात कितनी है, दो है, तो ये एक क्या है, द्विघात समीकरण है। और जब बहुपद की घात दो यानी कि जब द्विघात समीकरण होते हैं तो जो x के मान होते हैं वो दो आते हैं, ठीक है नहीं। कितने मान आते हैं, दो मान आते हैं, ठीक है नहीं, दो मान आते हैं जब x की पावर दो। उन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं, शून्यक बोल रहे हैं। इतना क्लियर है ना, उसी को शून्यक बोल रहे हैं, उसी को क्या बोल रहे हैं, मूल बोल दे रहे हैं, ठीक है ना। तो हमें पहले करना क्या है, सबसे पहले हमें शून्यक निकालने हैं। इसके क्या निकालने हैं, शून्यक। फर्स्ट काम हम क्या करेंगे, शून्यक निकालेंगे। पहले हम शून्यक निकालेंगे, ठीक है नहीं। फिर उन शून्यों को क्या करेंगे, योगफल। जैसे एक शून्यक अल्फा आ गया, दूसरा बीटा आ गया, फिर उनका अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे, इन्हीं को ऐड करके, और एक बार अल्फा इंटू बीटा। फिर एक बार जो अभी हमने फॉर्मूला बताया आपको, अभी फॉर्मूला, उससे भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो दोनों से जो आंसर आएगा वो सेम आएगा, पर आपको ये भी समझ में आया नहीं है, तो ये इसलिए नहीं आया कि आप इसको सॉल्व ही कर लेते हैं, ठीक है नहीं। तो सबसे पहले काम क्या है, इसमें शून्यक निकालना है, ठीक है नहीं। तो शून्यक निकालने का तरीका आपने नाइन्थ में भी सीखा था और यहाँ पर भी हम सिखा रहे हैं आपको कि सबसे पहले आपको करना क्या है, जो इसमें अचर पद है, ठीक है ना, इसमें अचर पद क्या है, माइनस का आठ या फिर आठ, ठीक है ना। अचर पद जो है उस अचर पद का मल्टीप्लाई आपको एक्स स्क्वायर के गुणांक से करना है। एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, वन, कुछ नहीं तो वन। यानी कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि आपको अचर पद यानी कि एट और एक्स स्क्वायर गुणांक यानी कि वन, उन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और देखना वो कितना आ रहा है, एट ही आ रहा है, ठीक है नहीं। अब इस एट के आपको फैक्टर करने हैं यानी गुणनखंड करने हैं, ठीक है नहीं। और इसको गुणा गुणनखंड करने हैं मतलब इनको दो हिस्सों में ब्रेक करना है मल्टीप्लाई करके। जैसे इसके फैक्टर क्या हो सकते हैं, टू इंटू फोर, ठीक है नहीं, और क्या हो सकता है इसका, एट इंटू वन, ऐसा हो सकता है, ठीक है नहीं। तो ये फैक्टर है इसका, ठीक है ना, इसके अलावा और कोई है नहीं इसका फैक्टर, ठीक है। तो ये दो इसके क्या है, फैक्टर है। तो पहले आपको अचर पद का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के गुणांक से करना है, आपने करके यहाँ पर लिख दिया एट आया। फिर उसके फैक्टर करने हैं तो इसके दो फैक्टर बनने हैं यहाँ पर, ठीक है दो इसमें गुणनखंड बनने हैं, ठीक है ना। या फिर आप ऐसे नॉर्मली ऐसे भी सोच सकते हो कि जो आठ है वो किस किस के पहाड़े में आ रहा है, एक तो एक के पहाड़े में आ रहा है, एक अट्ठे आठ, एक दो के पहाड़े में आ रहा है, ठीक है ना, दो चक्को आठ, ठीक है, तीन के पहाड़े में आता है नहीं, चार के पहाड़े में आएगा फिर वही यही चीज़ रिपीट हो जाएगी, ठीक है, पाँच में आता नहीं, छः में आता नहीं, ठीक है, उसके बाद फिर आठ में आएगा, फिर वो फिर ये रिपीट होगा, ठीक है। इसके दो गुणनखंड हैं, तो आपको इन दोनों को देखना है। तो इन दोनों को चाहे आप जोड़ो, जैसे इसको पहले इस पर फोकस करो, पहले इस पर फोकस करो, पहले इन दोनों को जोड़ के देखो कितना आ रहा है, टू प्लस फोर कितना आ रहा है, सिक्स। चाहे इन दोनों को घटाओ, टू माइनस फोर कितना आ रहा है, माइनस का टू, ठीक है नहीं। तो चाहे इनको जोड़ो, जोड़ के कितना आ रहा है, सिक्स, तो इसको नहीं लेना, जोड़ के और घटा के आपको ये टू मिलना चाहिए। ये क्लियर है आपको, ठीक है नहीं। चाहे इन दोनों को जोड़ो चाहे घटाओ, आपको क्या मिलना चाहिए, ये माइनस टू, ठीक है ना। अगर हम इसको करके देखते हैं तो एट प्लस वन जोड़ के तो नाइन आ रहा है और घटा के कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है, तो ये गलत हो गया। ऐसे ये वाला भी गलत है, सिर्फ ये वाला क्या इसमें सही है, ठीक है नहीं। पहले आपने दोनों, पहले आपने अचर पद को एक बार फिर से लास्ट टाइम, पहले अचर पद को मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के गुणांक से करना है, आपने कर दिया। उसके बाद उसके गुणनखंड ढूंढो, ठीक है ना। इसके गुणनखंड टू और फोर, दो चक्को आठ है, आठ है, ठीक है। अब ये सोचो कि इन दोनों को जोड़ के ये दो आ सकता है या इन दोनों को घटा के ये दो आ सकता है। तो नॉर्मल सी बात है, आप इस बड़े वाले में जब छोटा घटाओगे यानी फोर में से जब टू घटाओगे तो क्या मिलने वाला आपको, टू मिलने वाला है, ठीक है। तो इन दोनों को आपने घटा के ये आया और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एट भी आना चाहिए, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इस दो की जगह में ये फोर माइनस टू रखने वाले हैं, ठीक हो गया। तो एक्स स्क्वायर माइनस टू की जगह क्या रखने हैं, फोर माइनस टू और एक्स माइनस एट, ठीक है ना। तो ये पहला स्टेप इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, नाइन्थ में भी था वैसे, तो अगर वो आपको समझ में आ गया तो आगे तो सिर्फ इसका मेथड ही है, ठीक है। एट का मल्टीप्लाई वन से करो तो एट ही आएगा। आप एट कैसे फैक्टर करो कि उनको जोड़ो चाहे घटाओ, ये दो आना चाहिए, ठीक है। मतलब उन दोनों को गुणा करने पर, उन दोनों को गुणा करने पर आठ आना चाहिए और घटा के कितना आना चाहिए, ये दो आना चाहिए। तो वो सब ये फोर माइनस टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आठ भी आ रहा है और घटा के ये दो आ रहा है, ठीक है ना। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर इस एक्स का अंदर इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। एक्स का मल्टीप्लाई इस फोर से भी करूँगा, टू से भी करूँगा, ठीक है ना।
तो four x minus two x minus eight, ठीक है ना। अच्छा, जब भी आप शून्यक निकालो ना, हम, हम निकाल कर रहे हैं शून्यक निकालना है, शून्यक को इस तरह समझ लो कि आप x की वैल्यू निकाल लो, ठीक है ना। इसमें जब भी आप करोगे तो आपको इक्वल टू जीरो रखना पड़ेगा, ठीक है ना, बिना जीरो रख के नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। तो आपको इक्वल टू जीरो रखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो हमने भी जीरो रख दिया। अब, अब यहाँ पर देखो मैं ब्रैकेट खोलने वाला हूँ, जैसे ही ब्रैकेट खोलूंगा अंदर के चिन्ह क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे, प्लस वाला माइनस में, माइनस वाला प्लस में। तो ये इसके बाद अब होने वाला है, तो माइनस का फोर एक्स और minus minus plus two x minus eight is equal to zero, ठीक है ना, इतना हो गया। इसके बाद देखो यहाँ पर दो जोड़े बनेंगे, एक जोड़ा ये है, दूसरा जोड़ा ये है, ठीक है। अब पहले वाले जोड़े में देखो कॉमन क्या आ रहा है, पहले वाले कॉमन मतलब ऐसा राशि जो दोनों जगह है, यहाँ पर x दोनों जगह है, यहाँ पर भी x है और यहाँ पर भी x है, यहाँ पर x की दो घात है, यहाँ पर x की एक घात है, तो बाहर ले लो एक x, ठीक है ना। यहाँ पर क्या बचेगा, दो पावर थी, एक पावर बाहर चलेगा तो एक पावर बचेगी तो x, यहाँ पर x यहाँ पर एक ही था तो बाहर ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस का फोर। अब यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर टू है, अब दोनों जगह क्या है, x दोनों जगह है नहीं, यहाँ पर टू है, यहाँ पर एट है, पर इस एट में भी टू है, आप इस एट को फोर इंटू टू लिख सकते हो, मतलब इसमें टू है ना, ठीक है नहीं। अगर इस दो से ये भागा जा रहा है इसका मतलब इसमें दो है, ठीक है नहीं, जैसे आप दो से भागा दे सकते हो इसको, इसका मतलब इसके अंदर दो है, ठीक है। तो दो मतलब टू इंटू टू, तो अभी इसमें कॉमन में दो लेने वाला हूँ, ठीक है नहीं। तो मैंने दो कॉमन ले लिया, और जो भी आप कॉमन लेते हो उसी से अंदर डिवाइड भी करते हो, भाग भी करते हो, ठीक है। दो कॉमन लिया तो दो एक कम दो, एक बचेगा, एक लिखते नहीं, दो चक्को आठ, चार बार गया, ठीक है ना। वैसे भी जैसे यहाँ दो ले लोगे तो चार ही तो बचेगा, इक्वल टू जीरो, ये हो गया, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या है इसमें, अब फिर से आपको देखना है कि दोनों जगह कॉमन क्या आ रहा है, दोनों जगह कॉमन एक तो ये है यहाँ पर, दूसरा ये है, और ये कॉमन आएगा ही। अगर मानकर चल ये कॉमन नहीं आता है इसका मतलब कहीं पे गलत हो गया, और मान के चलो गलत ही मतलब कॉमन आ ही नहीं रहा, इसका मतलब इस क्वेश्चन को इस मेथड से सॉल्व नहीं होना है, ठीक है। तब हम उसके लिए कोई दूसरा मेथड लगाते हैं जो आपको अगले चैप्टर मतलब एक दो चैप्टर के बाद आप करोगे, वहाँ पर आपको मालूम चलेगा। पर फिलहाल तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है वो इस तरीके से आराम से हो जाएंगे, मतलब बराबर आएगा ही, ठीक है। अभी जो भी बराबर आया उसको फिर से कॉमन ले लो। यहाँ इस अब कितने पद हैं यहाँ पर देखो, कितने जोड़े हैं, एक जोड़ा, ये पूरा एक जोड़ा है, ये एक, ठीक है ना, एक का जोड़ा है। तो इसमें x माइनस फोर मैंने दोनों से कॉमन ले लिया, यहाँ से भी और यहाँ से भी। जब यहाँ से ये हटेगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ x, और जब यहाँ से ये हटेगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ प्लस का टू और इक्वल टू जीरो, ठीक हो गया। I think यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखो, अब देखो शून्य निकलने वाले हैं, ठीक है ना। तो एक बार इसके बराबर आपको जीरो रखना है, एक बार इसके बराबर जीरो रखना है। जब जब x minus four is equal to zero, एक बार इसके बराबर ज़ीरो रखोगे तब देखना कि x की वैल्यू क्या आएगी। वो x की वैल्यू उसे हम क्या बोल रहे हैं, शून्य बोल रहे हैं। तो x इक्वल टू कितना आ गया, प्लस का फोर, ठीक है ना। तो एक ये शून्य के, इस शून्य, इसको हम अल्फा भी बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं इसको, अल्फा। क्लियर है ना इसमें? इसको हम एक शून्य को अल्फा बोले, दूसरे शून्य को बीटा बोलेंगे, जिसको मर्जी जो बोलना है, ठीक है। और दूसरा इसमें जब इसको लेके चलोगे, जब x plus two is equal to zero, तो x इक्वल टू कितना आएगा, माइनस का टू, ठीक है ना। ये दूसरा शून्य का आ गया, ठीक है ना। ये क्या है शून्य, इसको मैंने क्या बोल दिया, बीटा। ये दोनों क्या है, फोर और माइनस टू क्या है, शून्य। शून्य तो पहला तो उसने बोला था मैं शून्य ज्ञात कीजिए, तो शून्य हमने निकाल दिया, आधा तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उसके बाद उसने बोला शून्य तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच करनी है, ठीक है। जांच करने का तरीका मैं बता रहा हूं आपको। पहले तो आपको इनमें ये शून्यकों का योगफल निकालना है, ठीक है नहीं, जैसे कि मैं अब करने वाला हूं, शून्यकों का योगफल। अब यहां पर थोड़ा ध्यान देना, अभी शून्य का योगफल निकालना मुझे, ठीक है नहीं। पर अभी मैं जो मैंने आपको अभी जस्ट कुछ देर पहले बताया था कि फॉर्मूला का यूज करना, वो फॉर्मूला मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ। वो फॉर्मूला क्या है, माइनस एक्स का गुणांक बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक, यही फॉर्मूला था ना, देख लो नोटबुक में यही फॉर्मूला होगा, ठीक है नहीं। तो आपको एक बार इस फॉर्मूले की हेल्प से शून्य का योगफल निकालना है और एक बार बिना इस फॉर्मूले के निकालना है आपको शून्य को योगफल इनकी हेल्प से। जैसे एक बार तो मैंने ये फॉर्मूला जो अभी अभी आपने किया था वही फॉर्मूला है ना, तो इसके हेल्प से मैं निकालना हूँ। देखो अब आपको शून्य को योगफल निकालना, किसका निकालना, वो जो सामने इक्वेशन है उसी का तो निकालना है। तो उसको देखो और उस पर ये फॉर्मूला अप्लाई करो और शून्य का योगफल निकालो। उसमें x का गुणांक कितना है, x का गुणांक टू नहीं है, माइनस का टू है, ठीक है ना। तो चिन्ह के साथ देखो एक माइनस यहाँ पर पहले से ही है और दूसरा x का गुणांक माइनस का टू, तो ये है माइनस का टू और अपॉन बट्टे में क्या है, एक्स स्क्वायर गुणांक, एक्स स्क्वायर गुणांक कितना वहां पर, कुछ नहीं तो वन, तो यहाँ पर वन, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, ठीक है, जैसे ही माइनस माइनस क्या हो गया plus, plus two upon one, और नीचे वाला वन आपको तो पता ही है, आप इतने तो होशियार हो ही कि नीचे का वन हम लिखते नहीं, ठीक है नहीं। तो ये टू आया जब आपने ये फॉर्मूला अप्लाई किया शून्य के ऊपर, और एक बार इस इस फॉर्मूले के बिना आपको निकालना है, ठीक है ना। भाई शून्य का योगफल को आप कैसे शो करते हो, अल्फा प्लस बीटा से करते हो ना, ठीक है। और शून्य है क्या, एक ये फोर और एक ये माइनस टू, यही थे शून्य, ठीक है ना। तो अल्फा क्या है हमारा फोर, प्लस बीटा क्या है हमारा? माइनस का टू। अब इनको सिंपल सॉल्व करके ये जो टू, ये इसको जो सॉल्व करके टू आया है, इन दोनों को सॉल्व करके भी कितना आना चाहिए? टू ही आना चाहिए, और आएगा भी। प्लस माइनस क्या होता है? माइनस इक्वल टू टू, तो four minus two, two, two equal to two, ठीक है। तो आपने सिंपल अल्फा प्लस बीटा को जोड़ा तो भी टू आया, और आपने इस फॉर्मूले को अप्लाई किया तब भी क्या आया? टू आया। इसका मतलब है कि ये जो जांच की ये बात कर रहे थे ना, सत्यता की जांच, वो सिद्ध हो चुकी है इसमें, ठीक है नहीं। <clears throat> क्लियर है इतना? ऐसे ही हम क्या निकालने वाले हैं इसमें? गुणनफल निकालने वाले हैं, शून्यकों का गुणनफल। तो अभी आपने ये लिख लिया होगा, आप वीडियो पॉज करो, इसे राइट करो। फिलहाल मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ। जैसे जैसे वीडियो देखो वैसे वैसे इसको सॉल्व भी करो, जैसे जैसे वीडियो देखो वैसे वैसे सॉल्व करो तो थोड़ा और क्लियर होगा। आप सिर्फ वीडियो देख के चले जाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी, ऐसे में काम नहीं बनेगा। तो भैया जी अभी इसमें शून्य को गुणनफल निकालना है। क्या निकालना है? शून्य को का गुणनफल। भाई फॉर्मूला तभी आपको मैंने बताया था ना, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है नहीं। जब तक फॉर्मूला याद नहीं होगा सॉल्व नहीं पाएगा। शून्य का योगफल क्या था? अचर पद बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है नहीं। अभी देख लो इसमें, देखो एक बार तो फॉर्मूले की हेल्प से करना है, एक बार बिना फॉर्मूले की हेल्प से, ठीक है। अचर पद क्या है इसमें, इस इक्वेशन में आठ नहीं है, कितना है? माइनस का आठ, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर अलग से माइनस नहीं है, ठीक है, तो ये माइनस आठ यहाँ से आठ, ठीक है। और एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है? कुछ नहीं तो वन, तो वन, तो सॉल्व करके कितना गया? माइनस का आठ, ठीक है। और गुणनफल को अब देखो आपने एक बार फॉर्मूले की हेल्प से किया और एक बार बिना फॉर्मूले की हेल्प से करेंगे। शून्य को गुणनफल आप कैसे करते हो? अल्फा इंटू बीटा। अल्फा कितना है वहाँ चेक करो, फोर इंटू बीटा कितना है वहाँ चेक करो, माइनस का टू, तो फोर इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा? माइनस का एट, और इधर भी कितना आया था? माइनस का एट, तो हो गया सत्यता की जांच, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको इसमें जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे ऐसे करना है, ठीक है ना। तो ये पहला क्वेश्चन, पहला, पहला का पहला हो गया सॉल्व। इसके बाद हम इसमें दूसरा सॉल्व करेंगे। तो फिलहाल तो मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ।
तो इसके बाद इसमें सेकंड क्वेश्चन करते हैं हम। सेकंड क्वेश्चन में भी सेम यही काम करना है। एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करता रहूँ, अगर अभी आपके समझ में नहीं आया तो अब तो आपके समझ में पक्का आ ही जाएगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, पक्का आ जाएगा समझ में। देखो जो बहुपद होगा वो x की फॉर्म में भी हो सकता है और किसी और चर की फॉर्म में भी हो सकता है। जैसे यहाँ पर s है, तो s square minus four s, इससे नहीं घबराना कि x है, y है, z है, ठीक है नहीं। जैसे आपने इसको वैसे ट्रीट किया वैसे इसको भी ट्रीट करना है, ठीक हो गया। तो इस बार देखो ये है, यहाँ पर भी हम सेम करने वाले हैं। अचर पद का मल्टीप्लाई किससे करना है आपको, एक एस स्क्वायर के गुणांक से। जैसे वहाँ पर x था तो वहाँ पर आप एक्स स्क्वायर बोल लेते हैं, यहाँ पर एस है तो यहाँ पर एस स्क्वायर। अचर पद का गुणा आपको एस स्क्वायर गुणांक से करना है, तो वन इंटू फोर कितना होता है, वन इंटू फोर कितना है, वन इंटू फोर फोर, ठीक है। अब इसके गुणनखंड करने हैं, ऐसे गुणनखंड करने हैं जो गुणा करने पर तो फोर आए, गुणा करने पर फोर आए, और जोड़ने पर या घटाने पर कितना आया, माइनस का फोर, ठीक है, माइनस चलो फोर आया, ठीक है, फोर आना चाहिए। तो आपको पता है इसके दो गुणनखंड होते हैं, एक तो फोर इंटू वन, ठीक है, चार एक कम चार, और दूसरा गुणनखंड कितना होता है, टू इंटू टू, इसके अलावा और कोई नहीं होता है, ठीक है ना। ये मतलब चार चार के बारे में आता है, एक के बारे में आता है, ठीक है, और दो के बारे में, बस इसके अलावा और किसी बारे में। तो आप देखो इन दोनों को जोड़ो, पाँच आ रहा है, इन दोनों को घटाओ, तीन आ रहा है, तो चार तो है नहीं, तो इस वाले से तो काम नहीं बनने वाला। अब इसको देखो, इन दोनों को जोड़ो, टू प्लस टू फोर आ रहा है, घटाने पे तो नहीं आ रहा, ठीक है ना, जोड़ने पर आ रहा है। तो कहने का मतलब आपको इस फोर की जगह में ये टू इंटू टू लिखना है, ठीक है ना। तो मैं लिख रहा हूँ four S square minus four की जगह लिखना है टू इंटू टू, तो मैंने लिख दिया इंटू एस प्लस वन, ठीक है ना। सिर्फ फोर की जगह मैं टू इंटू टू लिखा है, ठीक है ना। अब इसका मतलब वही है, ठीक है ना। अभी एस का अंदर मल्टीप्लाई करना है, जैसे उस समय एक्स का मल्टीप्लाई किया था, इस बार एस का मल्टीप्लाई करना, तो कर दे रहे हैं इसमें एस का मल्टीप्लाई, तो एस का मल्टीप्लाई टू से टू एस, एस का मल्टीप्लाई, अच्छा यहाँ पर आप टू इंटू टू नहीं लिखना है, जोड़ के आए ना चार, तो जोड़ लिख रहे हैं, और टू इस टू से भी करेंगे तो two S plus one, four S square. अब इस माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कर दो, इससे भी इससे भी, तो चिन्ह बदल जाएंगे, तो ये माइनस का टू एस हो जाएगा, प्लस का था, और ये प्लस का तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का टू एस प्लस वन, ठीक हो गया। दोनों माइनस, दोनों प्लस करते दोनों माइनस हो गया, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि इक्वल टू में जीरो आपको खुद से रखना पड़ेगा, तो हमने तो रख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर जोड़े बनेंगे, दो जोड़े बनेंगे। पहले वाले जोड़े में कॉमन देखना है, पहले वाले जोड़े में कॉमन ऐसा मतलब जो दोनों जगह लिखा हो, दोनों जगह इसमें एस लिखा है तो एस ले लिया, और दो भी दोनों जगह लिखा है क्योंकि दो से भाग जा रहा है, इसका मतलब दो दोनों जगह है, ठीक है नहीं। जो भी आप कॉमन लेते हो उसी का आप अंदर डिवाइड भी करते हो, ठीक है नहीं। तो दो दोनों जगह है तो मैंने दो को कॉमन ले लिया, तो ये टू एस भी कॉमन आ गया, ठीक है नहीं।
क्लियर है भाई? टू एस मैंने कॉमन लिया, ठीक है? तो दो कॉमन लिया, दो का बाहर करना पड़ेगा और जाएगा तभी तो कॉमन आ रहा है। टू टू जा फोर, दो दूना चार, और यहाँ पर दो एस थे, एक एस, एस एक बाहर आ गया तो यहाँ पर टू एस बचा, और यहाँ पर टू भी बाहर ले लिया, एस भी बाहर ले लिया, तो कुछ जब नहीं होता है तो वहाँ पर हम वन लिख लेते हैं, ठीक है ना? जीरो नहीं लिखते हैं, वन लिखते हैं, ठीक है? इसका डिवाइड करोगे ऐसा तो वन ही आएगा। अब जब देखो यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा कई बार गलती कर देते हैं बच्चे, तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा स्पेशल थोड़ा ध्यान देना। पहली बात तो जब माइनस बाहर हो, जैसे यहाँ पर जैसे आप ब्रैकेट खोलते हो ना, अगर बाहर माइनस है तो अंदर के चिन्ह आप बदल देते हो, ठीक है? प्लस होता तो नहीं करते हो, माइनस जब होता है सिर्फ माइनस के केस में अगर आप ब्रैकेट खोलते हो तो चिन्ह बदलते हो, ऐसे जब ब्रैकेट बंद करते हो तो भी आप चिन्ह बदलते हो। क्लियर है ना बात? तो जैसे यहाँ पर मैं आप जब माइनस यहाँ पर है तो अंदर के चिन्ह में क्या हो जाएंगे, बदल दूंगा, ठीक है? ब्रैकेट चाहे खोलो चाहे ब्रैकेट लगाओगे तब चिन्ह बदलते हैं, इतना दिमाग में रखना हमेशा के लिए, ठीक है? दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है, जब भी आपको कॉमन ना मिले, जब भी आपको कॉमन ना मिले तो आपको कॉमन वन लेना है, ठीक है ना? तो यहाँ पर कॉमन नहीं है, दो यहाँ पर यहाँ नहीं है, एस यहाँ पर यहाँ पर नहीं है, तो कॉमन नहीं मिल रहा, तो कॉमन जब नहीं मिलता तो वन कॉमन। क्लियर है? अब देखो यहाँ पर मैंने ऐसा कर दिया, तो अभी यहाँ पर कॉमन नहीं है, जो वन कॉमन लिया तो सेम वही चीज़ यहाँ पर आने वाली, पर आपको चिन्ह बदलना पड़ेगा। अभी कहा ना मैंने, चिन्ह बदलना पड़ेगा, माइनस का टू एस हो जाएगा तो प्लस का टू एस हो जाएगा, प्लस का वन है तो माइनस का वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब ये दोनों सेम आने ही चाहिए, अगर नहीं आया तो समझ लो गलत है ये, ठीक है? तो वही दोनों में कॉमन मिल गया आपको, तो इस कॉमन को आप बाहर ले लो, मतलब आपको टू एस माइनस वन आपको कॉमन लेना है, और यहाँ से क्या बचेगा टू एस, और यहाँ से क्या बचेगा minus one equal to zero, ठीक है ना। अब इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो यही आ जाता है, ठीक है ना, करने की जरूरत है नहीं, फायदा क्या, ठीक है ना। तो फिलहाल आपको निकालना शून्यक, शून्यक यानी कि एस की वैल्यू निकालनी है यहाँ पर, एक को आप अल्फा बोल दोगे, एक, एक को आप बीटा बोल दोगे, ठीक हो गया। तो <clears throat> फिर से वही चीज़ रिपीट कर रहे हैं इसमें, तो अब निकालते हैं इसमें शून्यक। तो एक बार इसके बराबर जीरो रखोगे, जब two S minus one equal to zero, ठीक है नहीं, तो एस की वैल्यू कितनी आएगी, तो टू एस, इस माइनस वन को उधर जाओ तो प्लस का वन हो जाएगा, और यहाँ से एस की वैल्यू निकल गई वन बाई टू, भाई मल्टीप्लाई में है ना, ये कहाँ जाएगा अपॉन में, तो एस की वैल्यू आ गई, जैसे पिछली बार एक्स की वैल्यू आई थी, यहाँ पर एस की वैल्यू आई थी, तो इसको आप अल्फा बोल दोगे, क्लियर है ना। और एक बार इसको लेके चलोगे भाई सेम ही आएगा, ठीक है ना, ये भी वही है वो भी ठीक है, फिर भी two S minus one equal to zero, तो यहाँ पर भी सेम ही आएगा, तो एस इक्वल टू कितना आएगा वन बाई टू, ठीक है ना। तो इसको आप बीटा बोल दोगे, इसे क्या बोल दोगे आप बीटा, ठीक है ना, एक को अल्फा एक को बीटा।
तो यही हमारे क्या है, शून्यक भी हैं, ठीक है। जैसे मैंने कहा था ये एस की वैल्यू जो आई है ना वन बाई टू, दोनों सेम आई है ना, तो ये हमारे क्या है, शून्यक है। इसके बाद सत्यता की जांच करने के लिए मैंने कहा था एक बार फॉर्मूला की हेल्प से इसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद विदाउट फॉर्मूला इन दोनों को ऐड और मल्टीप्लाई करके आ जाएगा आपको, दोनों वैल्यू सेम आएंगी तो सत्यता की जांच हो गई है, ठीक है। तो सबसे पहले लिख रहे हैं यहाँ पर शून्यकों का योगफल। इन शॉर्ट हम इसको अल्फा प्लस बीटा वैसे भी लिख सकते हैं, आप शॉर्ट भी मार सकते हो। और शून्य का योगफल का फॉर्मूला क्या था, माइनस एक्स का गुणांक। स्टार्टिंग में तो आप इसको पूरा पूरा फॉर्मूला लिखते रहो, उससे क्या होगा कि आपको ये फॉर्मूला याद हो जाएगा, ठीक है ना। कई बार इन शॉर्ट हम इसको ना, इसको शून्य के योगफल को अल्फा प्लस बीटा लिख लेते हैं और एक्स का इसको माइनस का बी, इसको बी लिख लेते हैं और इसको ए लिख लेते हैं। उसके पीछे कारण क्या है, जैसे इक्वेशन होती है ना इसकी, इसकी एक जनरल इक्वेशन होती है A X square plus B X plus C, ठीक है ना, ये एक जनरल इक्वेशन होती है इसकी, ठीक है ना। तो एक्स गुणांक कितना है इसमें बी और एक्स स्क्वायर गुणांक कितना है ए, इस तरह से ऐसे अल्फा इंटू बीटा, अचर पद कितना है सी और एक्स गुणांक कितना है ए, तो इस तरह से भी लिखते हैं इन शॉर्ट फॉर्मूले में लिख सकते हैं, आपको जैसा सही लगे। पर मैं तो इसलिए इसको लिखा रहा हूँ ताकि आपको बार बार फॉर्मूला लिखो, बार बार इसको देखोगे तो फिर आपको ऑटोमेटिकली वो याद हो जाएगा, ठीक है ना। तो वही शून्य को योगफल को हम कैसे शो करते हैं, जैसे मैंने बोला अल्फा प्लस बीटा से। एक्स का गुणांक समीकरण में देखो, अब देखो यहाँ पर मैंने एक्स लिख दिया पर यहाँ पर इस इक्वेशन में एक्स नहीं है, तो आप इक्वेशन में देखो क्या लिखा हुआ है, उसमें एस लिखा है तो इसको एस कर दो, ठीक है ना, ये भी ध्यान देना। अब वही आदत एस की पड़ी, एक्स की पड़ी है तो एक्स ही लिख रहे हैं ना, पर ऐसा गलत है, ठीक है ना। एस है तो एस लिखना है, एक्स होगा तो एक्स लिखना है, वाई होगा तो वाई लिखना है। तो एस का गुणांक देखो इसमें, एस का गुणांक है इसमें माइनस का फोर, एस का गुणांक माइनस का फोर, ये माइनस तो पहले से ही है और ये माइनस फोर एक्स्ट्रा आ गया यहाँ पर, ठीक है। और एस स्क्वायर का गुणांक कितना है, एस स्क्वायर का गुणांक इस बार फोर है, तो फोर, तो माइनस माइनस प्लस हो गया तो प्लस फोर बाई फोर और कैंसिल करो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन, ठीक है ना। तो ये आपने फॉर्मूले के हेल्प से कर दिया, वन आया, ठीक है ना, शून्य का योगफल। अब विदाउट फॉर्मूला आप इसे करो, अल्फा क्या है इसमें, अल्फा इसमें वन बाई टू, ठीक है ना, बीटा क्या है इसमें प्लस वो भी वन बाई टू। अब इनको एलसीएम लेके सॉल्व करोगे, एलसीएम कितना आएगा टू, ठीक है ना, एलसीएम तो आता है ना, एलसीएम आना चाहिए टू, इसमें एलसीएम आएगा तो यहाँ पर कितना टू वन जब टू, दो एक कम दो, एक बार क्या एक का मल्टीप्लाई एक से तो एक आएगा, दो एक कम दो एक बार एक के गुणा ऊपर से एक, ठीक है। तो ये वन वन कितना हो गया टू, और टू बाई टू बराबर वन चल रहा है, और टू इंटू टू से टू कैंसिल करो तो कितना होगा वन, तो वन इक्वल टू वन, ठीक है ना। तो दोनों तरीके से ये सेम आ रहा है, ठीक है ना। तो वैसे भी वैसे समझ लो कि आधा और आधा कितना होता है, एक होता है तो एक कितना आएगा, ठीक है ना। तो दोनों तरीके से ये आंसर क्या सेम आ रहा है, तो इसका मतलब ये योगफल के लिए सत्यता की जांच हो चुकी है। अब मल्टीप्लाई के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको रफ कर दे रहा हूँ।
तो मल्टीप्लाई के लिए देखो, अब देखो गुणनफल शून्यकों का गुणनफल, ठीक है ना, फॉर्मूला अचर पद बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है नहीं। शून्य का गुणनफल किसे शो करते हैं, अल्फा इंटू बीटा से। अचर पद क्या है इसमें, अच्छा इसमें फिर से मैंने एक्स लिख दिया, इसमें एस लिखो, ठीक है नहीं। अचर पद क्या है इसमें वन, और एस स्क्वायर गुणांक, एस स्क्वायर गुणांक कितना है फोर, तो फोर, ठीक है नहीं। अब बिना फॉर्मूले के अल्फे की वैल्यू कितनी है वन बाई टू, बीटा की वैल्यू कितनी है one by two equal to one by four, तो वन इंटू वन वन और टू, देखो यहाँ पे एल से मत ले देना, ये मल्टीप्लाई है, वन इंटू वन वन और टू टू जा फोर, ठीक है ना, तो वन बाई फोर, ठीक है। तो ये इस तरह से दोनों से वैल्यू क्या आ रही है, सेम आ रही है, तो इसमें इस तरह से आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है नहीं। तो सॉल्व करते हैं इसमें इसका थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में देखते हैं क्या है इसमें, ठीक है। सबसे पहले तो इसमें ये ध्यान देना है कि ये जो इक्वेशन या इन्होंने बहुपद जो दिया हुआ है वो किस तरह से लिखा हुआ है। इन्होंने सबसे पहले एक्स स्क्वायर लिख दिया, फिर अचर पद लिख दिया और फिर एक्स लिख दिया। किसी भी बहुपद को लिखने का तरीका ये होता है या किसी भी समीकरण को लिखने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले उसकी बड़ी पावर लिखो, उसके बाद उससे छोटी, फिर उससे छोटी, लास्ट में कोई अचर पद होगा, ठीक है। तो बड़ी पावर तो दो है तो सबसे पहले उसको लिखो, उसके बाद उससे छोटी पावर एक्स है तो उसको लिखो, उसके बाद माइनस का थ्री, ठीक है। और इक्वल टू आपको पता है जीरो लगाना है, ठीक हो गया। इसके बाद इसमें फिर से वही काम करना है कि थ्री का मल्टीप्लाई करना है सिक्स से, थ्री का मल्टीप्लाई करना है सिक्स से, कितना आ जाएगा एटीन। अब एटीन के आपको ऐसा फैक्टर करना है, अब देखो कौन कौन से फैक्टर होते हैं एटीन के, एक तो वन इंटू एटीन होता है, दूसरा टू इंटू नाइन, दो दो नौ होते हैं, और तीसरा कितना होता है तीन चौको तीन छक्के अठारह, ठीक है। मतलब ये अठारह इन इनके पाड़े में आता है, ठीक है ना, ये भी समझ रहे हैं, इनके अलावा और कोई नहीं होगा। छः के पाड़े में आएगा तो फिर वो रिपीट हो जाएगा, ठीक है। तीन और छः दोनों के पाड़े में, दो और नौ के पाड़े में अठारह और एक के पाड़े दोनों के पाड़े में अठारह आता है। तो ऐसा हो गया, एक तरीका तो ये है इसमें, ठीक है ना। तो अब इनको देखो, इन तीनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो अठारह ही आएगा, इतना कंफर्म है। बस आपको ये चेक करना है कि जोड़ के चाहे घटा के साथ आ रहा नहीं आ रहा, ठीक है नहीं। तो घटाए के आएगा वैसे तो, इससे तो नहीं आने वाला, इन दोनों को जोड़ो और घटाओ, इससे नहीं आएगा। इन दोनों को जोड़ो, छः और तीन नौ, यहाँ तो सात है, घटाओ तीन आएगा, यहाँ सात है, तो इससे भी नहीं होगा, बचा यही, ठीक है। इन दोनों को जोड़ो ग्यारह आ रहा है, पर यहाँ सात है, घटा के देखो, घटा के देखो तो आपको सात मिलेगा, ठीक है। पर आपको ध्यान देना कि आपको प्लस का सात चाहिए, तो आप बड़े में छोटा घटाओगे, नाइन माइनस टू आपको सेवन, ठीक है। तो ये वाला सही है, ठीक है। इस चीज़ को एक तरीके से और से भी करते हैं, एटीन दो नंबर अठारह, तीन तीन नौ, तीन एकम तीन, ठीक है तो ये फैक्टर बने दो गुणा तीन गुणा तीन, ठीक है अब इसमें देखो ये सब यहाँ से मिल जाते हैं, ठीक है? जैसे यहाँ पर नाइन और टू है तो ये तीन तीन नौ और गुणा दो दो नंबर अठारह तो आप लास्ट में नाइन माइनस टू लिख देना, ठीक है? वो भी एक तरीका है बड़े बड़े फैक्टरों का ऐसे कर देते हैं, ठीक है? तो फ़िलहाल तो आप ये समझिए कि सेवन की जगह में आपको नाइन माइनस टू रखना है तो ये हो जाएगा six x square minus seven की जगह में क्या रख देंगे, नाइन माइनस टू, बाकी सेम रहेगा, और minus three equal to zero. उसके बाद इसमें six x square minus x का मल्टीप्लाई कर दूँ तो नाइन एक्स, देखो बाहर माइनस है ब्रैकेट, एक्स का मल्टीप्लाई नाइन एक्स और minus two x minus three equal to zero, इतना ठीक है। यहाँ पर हमने एक्स का मल्टीप्लाई अंदर कर दिया था, एक्स का मल्टीप्लाई नाइन से तो नाइन एक्स, एक्स का मल्टीप्लाई टू से तो टू एक्स। अब आपको पता है बाहर ब्रैकेट है तो अंदर के चिन्ह बदलेंगे, बदलेंगे ही बदलेंगे भाई, कोई रोक नहीं सकता। तो माइनस का मल्टीप्लाई नाइन एक्स से तो माइनस का नाइन एक्स, माइनस का मल्टीप्लाई माइनस से तो माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं, ठीक है नहीं। तो अब इसमें फिर दो जोड़े बनेंगे। पहले वाले जोड़े में देखो कॉमन क्या रहा है, ऐसा कॉमन ऐसा अंक जो दोनों, जिससे आप दोनों से पूरा पूरा काट सको। जैसे यहाँ पर इन दोनों को आप तीन से काट सकते हो, ठीक है ना, दो से नहीं काट सकते दोनों को, ठीक है ना, सिक्स को भी नाइन से। अब देखो तीन से आप ये भी कट रहा है, तीन दूना छः और तीन तीन नौ, ठीक है ना। दूसरा एक्स दोनों जगह तो उसको भी कॉमन लो, ठीक हो गया। लिखते समय ये डंडा मत लगा देना। तो तीन दूना छः और एक एक्स तो बाहर चला गया, एक एक्स अंदर रह गया, ठीक है। और तीन तिया नौ, एक एक्स बाहर चला गया तो कुछ नहीं बचा, ठीक है। और अब देखो यहाँ प्लस है तो अंदर के चिन्ह बदलने की जरूरत नहीं, जब माइनस था तब जाके अंदर के चिन्ह आप बदलते हो, ठीक है। अब कॉमन क्या है यहाँ पर, कॉमन कुछ नहीं है, जब कुछ नहीं कॉमन मिलता तो वन, तो वैसे उतार लो। अब चिन्ह भी नहीं बदलने वाले क्योंकि बाहर प्लस है, तो two x minus three is equal to zero. अब देखो दोनों जगह सेम मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ तक हमारा क्या सही है, ठीक है। तो फिर से एक बार से फिर से कॉमन लो लो इसको, तो टू एक्स माइनस थ्री दोनों जगह कॉमन था, मैंने बाहर ले लिया, तो यहाँ से क्या बचेगा थ्री एक्स और यहाँ से क्या बचेगा प्लस का वन इक्वल टू कितना है जीरो, ठीक हो गया। तो एक बार इसके बराबर जीरो रखोगे, एक बार इसके बराबर जीरो रखोगे, ठीक है। तो मैं साइड में रफ कर दे रहा हूँ। जब two x minus three is equal to zero, तो टू एक्स इक्वल टू कितना जाएगा, माइनस का थ्री उस तरफ जाएगा तो प्लस का थ्री, और टू मल्टीप्लाई में कहाँ जाएगा अपॉन में, तो एक्स की वैल्यू कितना है थ्री बाई टू। यही हमारे लिए क्या शून्य है, तो एक ये पहला शून्य को क्या बोलना है अल्फा, दूसरा शून्य उससे निकलेगा three x three x plus one equal to zero, तो थ्री एक्स इक्वल टू प्लस का वन उधर जाएगा तो माइनस का वन, एक्स इक्वल टू कितना माइनस का वन बाई थ्री, ठीक है नहीं। तो ये दूसरा शून्य का इसको क्या बोलना है आपको बीटा, ठीक है नहीं। तो दो शून्य आपको यहाँ पर आपने निकाल दिए हैं, ठीक है। अब आप जानते हो कि इसके बाद आपको क्या लगाना है, इसे फॉर्मूला अप्लाई करना है।
एक बार फॉर्मूले की हेल्प से करना है, एक बार इसमें विदाउट फॉर्मूला आपको इसमें यूज करना है, और दोनों से देखना है कि आंसर सेम आ रहा है नहीं आ रहा। अगर आ गया तो सत्यता की जांच हो गई। तो सबसे पहले मैं निकालने वाला हूँ यहाँ पर मूल यानी शून्य को, मूल्य को शून्य बात सेम है, ठीक है नहीं। किताब में शून्य लिखा है तो मैं भी शून्य लिख रहा हूँ। शून्यकों का योगफल फल कितना है, माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। शून्य का योगफल कैसे शो करते हो आप, अल्फा प्लस बीटा से। तो फॉर्मूले के हेल्प से देखो कितना आंसर आता है। आप जाओ समीकरण में, उस बहुपद में जाओ, एक्स गुणांक ढूंढो वहां पर, एक्स गुणांक कितना है इसी को देख लो, एक्स गुणांक कितना है इसमें माइनस का सात, चिन्ह के साथ, ठीक है नहीं। तो एक माइनस तो पहले से ही यहाँ पर फॉर्मूले में, दूसरा माइनस उसके साथ है सेवन के साथ, तो माइनस का सात अपॉन एक्स स्क्वायर गुणांक कितना है देखो, एक्स स्क्वायर गुणांक सिक्स, तो यहाँ सिक्स, तो माइनस माइनस हो गया प्लस, तो सेवन बाई सिक्स, ठीक है। और अल्फा प्लस बीटा, अल्फा और बीटा को जोड़ के देखो कितना आ रहा है, अल्फा अल्फा कितना है इसमें three by two plus beta कितना है इसमें, बीटा है माइनस का वन बाई थ्री, ठीक है ना। और यहाँ पर ये प्लस माइनस क्या जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। मैं यहीं पे चेंज कर रहा हूँ, ब्रैकेट खोलते ये प्लस माइनस क्या जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस, ठीक है ना। अब यहाँ पर एलसीएम कितना आ जाएगा, तीन दूना छः, दोनों को मल्टीप्लाई करो छः एलसीएम आ जाएगा, और तीन का मल्टीप्लाई तीन से तीन तीन नौ और दो एक कम दो, इक्वल में कितना है सेवन बाई सिक्स, इतना ही इधर भी आना चाहिए। नाइन में से टू गया, नौ में से दो गया सात, सात बटा छः, ठीक है ना। इधर भी कितना है सात बटा छः, ठीक है ना। तो आपको देख लिया आपने कि किस तरह से दोनों आंसर क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि सत्यता की जांच हो गई है योगफल के लिए। अब गुणनफल के लिए भी सेम वही काम करना है। तो फिलहाल तो मैं इधर को रफ कर दे रहा हूँ। तो गुणनफल शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल एल फॉर्मूला क्या है इसका, अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। गुणनफलों के शो करते हो अल्फा इंटू बीटा। अचर पद कितना है इसमें, अचर पद देख लो इसमें, अचर पद कितना है तीन नहीं है, माइनस का तीन, एक्स स्क्वायर गुणांक कितना है सिक्स, ठीक है ना। तो इतना ये कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर दो, कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा अगले लाइन में तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन और तीन दूना छः, माइनस का वन बाई टू। अब अल्फा इंटू बीटा, ये फॉर्मूले के हेल्प से आया। अब विदाउट फॉर्मूला जो आपने अल्फा बीटा है उन दोनों को सिंपल मल्टीप्लाई कर दो। अल्फा कितना है three by two into beta कितना है माइनस का वन बाई थ्री, ठीक है ना, और तीन एकम तीन और तीन दूना छः, ठीक है ना, और इधर कितना चल रहा है minus one by two, cancel करो कितना तीन एकम तीन, तीन दूना छः, ठीक है। तो यहाँ पर भी कितना गया माइनस वन बाई टू जो यहाँ पर है, ठीक है ना। तो ये भी सत्यता की जांच हो गई है, ठीक है। तो इसे भी राइट करो। इसके बाद ये फोर्थ इसमें क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन में इस बार जो हमारे पास बहुपद दिया है वो यू की फॉर्म में दिया है, जैसे पहले एक्स फिर वाई टी ऐसा कुछ होता है, उसके क्या दिया है यू दिया है, ठीक है नहीं। तो उससे घबराने वाली बात नहीं है। दूसरी बात इसमें यह है कि इससे पहले वाले बहुपदों में एक अचर पद यहाँ पे होता था, इसमें वो अचर पद नहीं है। तो अभी जिस मेथड से आप कर रहे थे गुणनखंड विधि से इसको शून्यक निकाल रहे थे, तो वो मेथड आपको नहीं अपनाना है यहाँ पर, ठीक है। पर इसका मतलब नहीं कि थोड़ा सा अलग हो गया या टिपिकल हो गया, ये उससे भी कई ज़्यादा आसान है, ठीक है नहीं, कि आपको शून्यक निकालने के लिए जो आपने काफ़ी लंबा मेथड किया था वो आपको नहीं करना है यहाँ पर। देखो बड़ा आराम से जाएगा, ठीक नहीं। आप जब लास्ट स्टेप में पहुँच गए थे, आप कॉमन ले रहे थे ना दोनों साइड, तो ये समझो कि आप लास्ट स्टेप में पहुँच गए हो और यहाँ पर आपको कॉमन लेना है, ठीक है। बस अपने से यहाँ पर क्या लिख देना बराबर जीरो, ठीक है ना, आपको बहुपद के बराबर में क्या लिखना जीरो, तो समीकरण बन जाएगी। तो अभी यहाँ पर सिंपल देख लो कॉमन क्या रहा है भाई, ऐसा अंक देखो कि जो जिस अंक से आप इन दोनों को काट सको वो बड़ा सा बड़ा होना चाहिए, चार है, ठीक है। तो चार, चार एक कम चार, चार दूना आठ। दूसरा और कॉमन तो आपको यू दिख ही रहा है, ठीक है, तो फोर यू इसमें कॉमन है, ठीक है नहीं। तो चार एक कम चार एक बार जाएगा तो एक लिखना नहीं है, यू दो थे एक बाहर आ गया तो एक यू बचेगा, प्लस चार दूना आठ और एक यू था अंदर वो बाहर चला गया तो यू लिखना है नहीं, ठीक है, तो बराबर जीरो। ये और आसान है, तो एक बार इसके बराबर जीरो, एक बार इसके बराबर जीरो, एक बार फोर यू बराबर जीरो, जब हम क्या ले रहे हैं फोर यू बराबर जीरो, तो you equal to कितना जाएगा, ये फोर कहाँ जाएगा जीरो के बट्टे में, तो कितना आ जाएगा you equal to zero, ठीक है। एक बार इसके बराबर जीरो रखो, जब जब u plus two equal to zero, तो you equal to कितना आ गया माइनस का टू, ठीक है नहीं। तो ये पहला शून्य का तो अल्फा, ये दूसरा शून्य का तो बीटा, ठीक है नहीं। अब फिर से वही काम रिपीट करना है इसमें, जैसे आपने पहले किया था इसमें, एक बार फॉर्मूले की हेल्प से सॉल्व करना है, एक बार विदाउट फॉर्मूले की हेल्प से यूज करना है, और देखने के दोनों आंसर सेम है, आ रहे नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले निकालते हैं शून्यकों का योग फल, जो होता है माइनस एक्स का गुणांक बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। अब यहाँ पर x नहीं है, x में क्या u है, तो आप x को हटाओ और x क्या लिख दो u। इतना क्लियर आपको होना, जैसे इससे पहले s था तो आपने s लिख दिया था, ठीक है ना। शून्य को योगफल को आप कैसे शो करते हो, अल्फा प्लस बीटा से। अभी ध्यान ये देना है कि u का गुणांक कितना है, u का गुणांक कितना है आठ, तो लिख दो माइनस तो पहले से ही है, लिख दो आठ। U स्क्वायर गुणांक कितना है फोर, तो ये फोर, तो काटो तो कितना आएगा चार दूना आठ, यानी कि ये आ गया माइनस का टू। तो माइनस का टू आपने फॉर्मूले के हेल्प से इसको सॉल्व किया। एक बार विदाउट फॉर्मूला सिंपल अल्फा और बीटा की वैल्यू रख के देखो, माइनस टू आ रहा नहीं आ रहा। अल्फा की वैल्यू कितनी है जीरो, प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है माइनस का टू। जब इसको सॉल्व करोगे जीरो तो कुछ है नहीं है, तो ये आएगा माइनस का टू ही इक्वल टू माइनस का टू। तो ये हो गया सत्यता की जांच। ऐसी शून्य का योगफल निकालो और गुणनफल निकालो, शून्यकों का गुणनफल अचर पद बटा इसमें u है तो u स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। शून्य को गुणनफल कैसे शो करते हैं, अल्फा इंटू बीटा। अचर पद कितना है इसमें, अचर पद देखो इसमें समीकरण में अचर पद कितना है, है ही नहीं। जो चीज है ही नहीं तो उसको क्या बोल दोगे, जीरो, एक मत बोल देना, ठीक है ना, जीरो। तो अचर पद कितना है जीरो, और यू स्क्वायर गुणांक कितना है, यू स्क्वायर गुणांक, यू स्क्वायर गुणांक देखो फोर है, फोर, ठीक है ना। तो सॉल्व करो कितना आ जाएगा जीरो, ठीक है ना। जीरो के बट्टे में कुछ भी हो, मल्टीप्लाई में कुछ भी हो, सारा क्या होता है जीरो, ठीक है ना। जीरो के साथ रहने से जीरो, तो जीरो के साथ नहीं रहना। तो अल्फा इंटू बीटा, अल्फा कितना है जीरो, देखो, अरे इंटू बीटा, बीटा कितना है माइनस का टू, तो इस जीरो ने इसको भी जीरो कर दिया, तो जीरो के साथ जीरो, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी दोनों में क्या आ रहा है, इक्वल ही आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पर सत्यता की जांच हो चुकी है। और ये है इसके बाद फिफ्थ नंबर का question, T square minus fifteen, ठीक है नी। तो जैसे कि मैंने बताया कि इसमें भी अब इसमें एक्स ओ टी का गुणांक नहीं है, बीच वाला नहीं है, ठीक है नी। तो ये भी थोड़ा आसान होने वाला है, प्रॉब्लम नहीं है इसमें भी। तो इक्वल टू जीरो आपको पता है, आपको खुद से लिखना है ही, ठीक है। और आप इसको सिंपल ऐसे करोगे, फिफ्टीन को उधर भेज दो, ठीक है। आप डायरेक्ट देखो फिफ्टीन को उधर भेज भेज दिया आपने, माइनस का था तो प्लस में हो गया। अब स्क्वायर को उधर भेजो, जब स्क्वायर उधर जाता तो क्या लगता है, अंडर रूट, और प्लस भी लगता है और माइनस भी लगता है। इसका मतलब यहाँ पर टी की वैल्यू एक, एक प्लस फिफ्टीन है, दूसरी टी की वैल्यू क्या है, माइनस का माइनस का फिफ्टीन है, इसको आप अल्फ़ा बोल लो, इसे क्या बोल लो, बीटा बोल लो, ठीक है ना। ये क्लियर है। दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं इसको, जैसे t square minus fifteen equal to zero था ना, आप इस फिफ्टीन को, फिफ्टीन को आप अंडर रूट फिफ्टीन भी, आप अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। जैसे मैं under root two into under root two कितना होता है, टू होता है, यानी अंडर रूट टू का इसको हम क्या बोलेंगे, स्क्वायर बोलेंगे, ठीक है। तो जहाँ पर टू होगा वहाँ पर हम अंडर रूट टू का स्क्वायर भी कर सकते हैं। ऐसे ही under root fifteen into under root fifteen कितना होता है, फिफ्टीन होता है, ठीक है ना। ये तो पता होना चाहिए ना। तो इसको हम अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो फिफ्टीन है, ठीक है, तो वैसे ही है, ठीक है ना। तो ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है, कि आप अगर ये समझ में आएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो ऐसे भी देख लो। और अब देखो ये है क्या है, एक फॉर्मूला आपने पढ़ा था A square minus B square, क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इसको वैसे फॉर्मूला है, इसको एक बार जोड़ो एक बार घटाओ, यानी कि टी प्लस फिफ्टीन और t minus under root fifteen, ठीक है। और एक बार इसके बराबर, एक बार इसके बराबर जीरो करो, जैसे आप पहले कर देते हैं, t plus under root fifteen बराबर जीरो, तो टी इक्वल टू कितना था, माइनस का अंडर रूट फिफ्टीन, और जब इसके बराबर करोगे तो टी इक्वल टू कितना आएगा, प्लस का अंडर रूट फिफ्टीन, ठीक है नहीं। थोड़ा सा लॉन्ग भले हो रहा है पर नहीं तो आसान थी, दिख रहा साफ साफ आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस के फिफ्टीन को उधर भेज दिया, टी स्क्वायर को उधर भेजा, इसको स्क्वायर को जब उधर भेजते हैं तो अंडर रूट लगता है और साथ में प्लस माइनस, मतलब दो वैल्यू निकलती हैं, ठीक है ना, एक प्लस में और एक माइनस में। तो इस तरह से एक को आपने अल्फा बोल दिया और एक को क्या बोल दिया, बीटा बोल दिया। तो इतना आपको क्लियर हो गया। इसके बाद आपको निकालना है शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल, शून्य को योगफल का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। हाँ, कुछ बच्चे कह रहे होंगे एक्स लिख दिया, सही से सही लिख सोच रहे हैं भाई। इसमें वहाँ पर क्या टी है और यहाँ पर क्या एक्स है, तो यहाँ पर इक्वेशन मतलब ये जो फॉर्मूला होगा वो टी की फॉर्म में होगा, टी का गुणांक और टी स्क्वायर का गुणांक, ठीक हो गया। शून्य को योगफल को कैसे शो करते हैं हम, अल्फा प्लस बीटा से। अब टी का गुणांक ढूंढो वहाँ पर, क्या टी है वहाँ पर, टी है ही नहीं, टी स्क्वायर है, टी नहीं है, तो जो चीज़ नहीं होती वो क्या होती है, जीरो, ठीक है ना। टी स्क्वायर देखो वहाँ पर टी स्क्वायर गुणांक कितना है, टी स्क्वायर गुणांक कितना है, वन है, कुछ नहीं तो वन, ठीक है ना। पर जीरो बट्टा वन अभी मैंने बताया था कोई जीरो आता है। अब ऐसे अल्फा प्लस बीटा, अल्फा कितना है, अंडर रूट फिफ्टीन। ये फॉर्मूले के हेल्प से आप without formula alpha plus beta कितना है? फिफ्टीन अंडर रूट का, और प्लस बीटा कितना है? माइनस का अंडर रूट फिफ्टीन। अब ब्रैकेट खोलते ही ये चिन्ह प्लस माइनस माइनस होगा अंडर रूट फिफ्टीन, ठीक है ना, बराबर क्या था? ज़ीरो। तो ये काट के ये भी कितना आ रहा है? ज़ीरो। तो ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो, मतलब यहाँ पर सत्यता की जाँच हो चुकी है। ऐसे निकालेंगे गुणनफल। मैं सिंपल इसको अल्फा इंटू इस बार डायरेक्ट करता हूँ। अल्फा इंटू बीटा कितना है इसमें? अचर पद, अचर पद और टी स्क्वायर का गुणांक। अचर पद कितना है इसमें? अचर पद इसमें माइनस का फिफ्टीन है, ठीक है नहीं, और टी स्क्वायर गुणांक कितना है? वन। तो सॉल्व कर कितना जाएगा? माइनस का फिफ्टीन ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर अल्फा इंटू बीटा देखो, अल्फा कितना है? अल्फा कहाँ गया? अल्फा ये है अल्फा। अल्फा कितना है? अंडर रूट फिफ्टीन इंटू बीटा कितना है? वो माइनस का अंडर रूट फिफ्टीन। अब मैंने बताया था under root fifteen into under root fifteen, under root fifteen into under root fifteen कितना था? फिफ्टीन होता है। तो यहाँ पर आप फिफ्टीन लिख दो और ये नेगेटिव तो रहेगा यहाँ पर, और ये कितना है? माइनस का फिफ्टीन। इट मीन्स दोनों से, दोनों तरीके से वैल्यू क्या आ रही है, आंसर क्या आ रहा है? सेम आ रहा है। इसका मतलब ये सत्यता की जांच हो चुकी है। और इसके बाद एक और क्वेश्चन है, आप इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद एक और क्वेश्चन है, तो अब मुझे लगता है कि आप हो चुके हो होशियार इसमें, तो अगला क्वेश्चन तुम्हें खुद से ट्राई करना है, तो मैं उसको करूंगा नहीं, ठीक है ना, पर मैं आपको लिख के बता दे रहा हूँ यहाँ पर, आप आराम से बैठ के उसे करो, समझो, ठीक है, हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं आने वाली, ठीक है। वो जो क्वेश्चन है इसके बाद सिक्स क्वेश्चन है वो, और उस क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पर तो कितना लिखा है, three x square minus x और माइनस फोर, ठीक है। तो ये अगला क्वेश्चन है, इसमें सिक्स क्वेश्चन है, तो इसको करो इसको आराम से, ये तुम्हारे लिए होमवर्क हो गया, ठीक है, और इसे करना ज़रूर, ठीक है। और इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसके बाद। अब इसके बाद हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, इसी exercise का क्वेश्चन नंबर टू है। इसमें हमसे बोला गया है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। द्विघात बहुपद जैसे क्वेश्चन नहीं होती, जैसे कोई एक क्वेश्चन है two x square plus three x plus four, ठीक है ना, इसको हम क्या बोल रहे हैं, द्विघात बहुपद, ठीक है ना। तो इस तरह से एक क्वेश्चन हमें फाइंड करनी है, एक हमें बहुपद निकालना है, ठीक है नहीं।
ठीक है नहीं? इस तरह का हमें एक बहुपद निकालना। वैसे इसकी जनरल जो इक्वेशन होती है वो होती है a x square plus b x plus c, ठीक है नहीं? इस तरह से हमें इस फॉर्म में हमें निकालना है। तो द्विघात बहुपद निकालना है। अब इस बहुपद को निकालने के लिए हमें दिया क्या है? हमें उसने बोला है शून्य का योगफल और गुणनफल नीचे हमने आपको दे दिया है, ठीक है नहीं? यानी कि पहला क्या बोला उसने? योगफल बोला है, तो ये पहला योग वाला है, ये गुणनफल है तो दूसरा है गुणनफल, ठीक है नहीं? मतलब उसका कहने का मतलब है शून्य का योगफल, शून्य को का योगफल जिसे आप अल्फा प्लस बीटा लिखते हो, कितना दे दिया उसने? वन बाई फोर। और गुणनफल शून्यकों का गुणनफल जिसे आप क्या लिखते हो? अल्फा इंटू बीटा, वो कितना दे दिया? माइनस का वन, ठीक है नहीं? तो ये उसने दे दिया, कह रहा हमने योगफल और गुणनफल आपको दे दिया है, आप एक बहुपद निकालो, ठीक है नहीं? तो बहुपद को निकालने के लिए मैं जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर एक मैंने फॉर्मूला लिखा हुआ है, ठीक है नहीं? अगर आपको द्विघात बहुपद निकालना है तो ये एक फॉर्मूला एक्स स्क्वायर माइनस शून्य का योगफल इंटू एक्स प्लस शून्य का गुणनफल, ठीक है? तो इसको मैं शॉर्ट में भी लिख सकता हूँ एक्स स्क्वायर और शून्य को योगफल को हम कैसे लिखते हैं? अल्फा प्लस बीटा बाहर एक्स और प्लस शून्य गुणनफल कैसे लिखते हैं? अल्फा इंटू बीटा। बस ये फॉर्मूला याद कर लो आप, तो इसमें जितने भी पार्ट हैं बड़े आराम से कर लोगे, ये आसान है, ठीक है, बड़े आराम से कर लो, ठीक है। अब जैसे कि अब मैं निकालने वाला हूँ द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद निकालने वाला हूँ और फॉर्मूला द्विघात बहुपद निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है इसमें, वही फॉर्मूला उतार रहा हूँ, x square minus alpha plus beta x into plus in plus alpha into beta. अब यहाँ पर बस वैल्यू पुट करनी है आपको, यहाँ पर करना क्या है, सिर्फ वैल्यू पुट करनी। एक्स स्क्वायर को तो एक्स स्क्वायर ही रहने दो, माइनस अल्फा प्लस बीटा कितना है, alpha plus beta, alpha plus beta कितना है, वन बाई फोर, तो मैंने वन बाई फोर लिख दिया, और बाहर क्या है एक्स, तो एक्स लिख दिया, तो नहीं प्लस, तो प्लस लिख दिया, alpha into beta, alpha into beta कितना है, माइनस का वन। अब इसको सॉल्व करोगे द्विघात बहुपद मिल जाएगा, तो होगा x square minus one by four x और ये प्लस माइनस माइनस हो गया माइनस वन। अब आप चाहते हो कि फोर नीचे ना रहे तो इस फोर का मल्टीप्लाई पूरे इस बहुपद में कर दो, ठीक है, मतलब फोर का मल्टीप्लाई यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, ठीक है, ऐसे फोर एक्स स्क्वायर मतलब four into x square minus four into one by four x और माइनस फोर इंटू वन, ठीक है ना। तो ये कितना जाएगा, four x square minus four से फोर कैंसिल, तो एक्स और minus four, four into one, ठीक है। तो ये आपको मिल गया एक द्विघात बहुपद जो वो हमसे पूछ रहा था, ठीक हो गया।
तो बड़ा आसान है, इस तरह से आपको दूसरा भी करना है, ठीक है नहीं। अभी मैं दूसरा करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है नहीं। तो ये मैंने रफ कर दिया यहाँ पे, अभी दूसरे में बस ये चीज़ चेंज हो जाएगी ना, बाकी तो सब सेम ही तो होगा, ठीक है नहीं। दूसरे में क्या बोला है, अंडर रूट टू, पहला है अंडर रूट टू और दूसरा कितना वन बाई टू, मतलब मूलों का योगफल दे रखा है अंडर रूट टू और गुणनफल कितना दे रखा है वन बाई थ्री, ये है। यानी कि शून्य का योग अल्फा प्लस बीटा कितना दे दिया अंडर रूट टू और अल्फा इंटू बीटा कितना दे दिया वन बाई थ्री। फिर वही वहाँ वैल्यू पुट करनी है, ठीक है ना। X square minus alpha plus beta कितना है अंडर रूट टू और बाहर क्या है एक्स और अल्फा इंटू बीटा कितना है one by plus one by three. अब जैसे आपको थ्री यहाँ से हटाना अपॉन में अगर आपको सही नहीं लग रहा है तो थ्री का मल्टीप्लाई कर दो पूरे क्वेश्चन में, तो यहाँ पर भी थ्री का मल्टीप्लाई तो थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ पर भी three under root two x और थ्री का मल्टीप्लाई जब यहाँ पर करो थ्री से थ्री कैंसिल, तो सिर्फ क्या बचेगा वन। तो ये हो गया बड़े आराम से दूसरा भी क्वेश्चन है इसका, ये इसका दूसरा पार्ट है, ठीक हो गया। तो ये दूसरा पार्ट हो गया। इसी तरह से एक और मैं कर दे रहा हूँ, बाकी आपको घर के लिए इसमें आप आराम से इसको घर में करना, ठीक हो गया। तो इसके बाद मैं इसमें थर्ड कर दे रहा हूँ बस, तो इसको मैं इतना ही फिर से रफ कर दे रहा हूँ और ये बस फिर से रफ कर दे रहा हूँ, बाकी चीज़ें तो सब वही लिखी हैं, रिपीट हो रही हैं उसमें। तो तीसरे की जगह मैं कोई ऐसा कर दे रहा हूँ, ये पाँचवा कर दे रहा हूँ मैं, ये पाँचवा, बाकी आप घर में करना इसको ट्राई, ठीक है ना। तो माइनस का वन बाई फोर और दूसरा कितना है वन बाई फोर, ठीक है ना। मूलों का योगफल कितना है वन बाई फोर, किसमें माइनस में, और गुणनफल कितना है वन बाई फोर, ये प्लस में, ठीक है। वैल्यू पुट करनी है, X square minus alpha plus beta, alpha plus beta कितना है माइनस का one by four into x plus alpha into beta कितना है वन बाई फोर, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर, ये माइनस माइनस हो गया plus one by four x plus one by four. फिर से देखो फोर नीचे है तो फोर का मल्टीप्लाई ऊपर कर दो पूरे में, फोर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर फोर लिख दोगे four into one by four x plus four into one by four, तो फोर से फोर कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा four x square plus x, यहाँ पर तो वन बचा ना, वन तो लिखते हैं नहीं, और प्लस वन, ठीक है ना। इस तरह से ये एक और आपको मिल गया ये द्विघात, द्विघात बहुपद, ठीक है ना। तो ये इसमें था फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है, ये फिफ्थ क्वेश्चन था, तो ये भी हो गया इसमें सॉल्व, ठीक है। थोड़ा सा इसमें हल्का सा वन बाई फोर है, माइनस का वन बाई फोर है, हम्म, तो योगफल कितना है माइनस का वन और माइनस का वन बाई फोर माइनस प्लस हो गया, ठीक है।
चलो ठीक है, तो ये हो गया इसमें फिफ्थ क्वेश्चन। देखो कुछ क्वेश्चन तो हमने इसमें करा लिए हैं, अब आपको ये थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन और ये सिक्स्थ क्वेश्चन ये खुद से ट्राई करना है ईमानदारी के साथ, ठीक है नहीं। और जितने भी क्वेश्चन मैंने इसमें कराए हैं वो तो आपने कर ही दिए होंगे, उसके बाद उसको एक दो बार और रिपीट करो उसको, ठीक है नहीं। रफ नोटबुक में उसको एक बार एक दो बार और रिपीट करो और ये तीन क्वेश्चन भी खुद इसमें ट्राई करो, ठीक है नहीं। तो इस तरह से ये वाली exercise भी हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है नहीं। तो कल को हम नेक्स्ट जो लेक्चर इसमें आएंगे तो उसमें 2.3 हम exercise कंप्लीट करेंगे, ठीक है नहीं। पर आपको इसको घर में ट्राई करना है, मैं फिर से बार बार आपसे ये बात कर रहा हूँ, अगर नहीं करोगे तो फिर ये आपको क्लियर नहीं होने वाला, ठीक है नहीं। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको ये समझ में आ गया होगा, और ये तीन क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो।